नमस्कार, bhavishyavani में आपका स्वागत है। रोज की तरह एक बार फिर मैं हाजिर हूं आपका भविष्य, आपके राशि का भविष्य बताने के लिए। आज फाल्गुन शुक्ल पक्ष की उदया तिथि त्रयोदशी और रविवार का दिन है। आज दोपहर दो बजकर सात मिनट तक याई जैद योग भी रहेगा। साथ ही आज रात नौ बजकर तीस मिनट तक आश्लेषा नक्षत्र रहेगा। इसके अलावा आज सुबह छह बजकर चौबीस मिनट पर सूर्य पूर्व भाद्रपद नक्षत्र में प्रवेश कर चुके हैं। आगे हम इसी पर विस्तृत चर्चा करेंगे। साथ ही आज अगर आपका बर्थडे है तो क्या करें और अगर आज आपकी मैरिज एनिवर्सरी है तो क्या खास करें, क्या है आपका आज का लकी कलर और क्या है आपका आज का लकी नंबर। आज अगर बिजनेस शुरू करना है तो कितने बजे शुरू करें, नाम के अक्षर के हिसाब से क्या आज दुश्मन जेर होगा या दोस्त की किस्मत का दरवाज़ा खुलेगा, किस अक्षर का आज क्या है भविष्य। जारी रहेगी चर्चा हमेशा की तरह वास्तुशास्त्र और सामुद्रिक शास्त्र की। आज कौन सी दिशा होगी शुभ और आज आपको खाने में क्या नहीं खाना है, और ये सब जानने के लिए रोज की तरह आज भी हमें बढ़ना होगा एक कदम आगे। दोस्तों, आप जानते हैं कि सही वक्त पर किया गया काम हमेशा सही फल देता है। ज्योतिष के गणित पक्ष ने आकाशीय पिंडों के बीच बहने वाली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड के मूवमेंट को कैलकुलेट करके यह जान लिया है कि किस समय कौन सा काम करना अच्छा होगा। आज हम सबसे पहले बात करेंगे मुकदमा दायर करने या अपनी बात रखने के योग की, यानी कि याई जैद योग की। तो बता दूं कि आज ये योग शुरू हो चुका है। आज ये योग सुबह छः बजकर इक्कीस मिनट, आज ये योग सुबह छः बजकर इक्कीस मिनट पर शुरू हुआ था और अभी दोपहर दो बजकर आठ मिनट तक रहेगा। और इसके बाद बात करते हैं सर्वार्थ सिद्धि योग यानी कि सारे काम बनाने वाले योग की। तो बता दूं कि आज ये योग नहीं बन रहा है। अब ये योग 9 मार्च की भोर चार बजकर बीस मिनट से सुबह छह बजकर अट्ठारह मिनट तक रहेगा। इस क्रम में आइए अब चर्चा करते हैं आज के शुभ मुहूर्त यानी कि फेवरेबल टाइम की। अगर आप किसी को प्रपोज करना चाहते हैं तो उसके लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त 8 मार्च की रात आठ बजकर तेरह मिनट से रात ग्यारह बजकर सत्तावन मिनट तक रहेगा। नया बिजनेस शुरू करने के लिए भी आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त 12 मार्च की सुबह आठ बजकर बयालीस मिनट से दोपहर दो बजकर सत्ताईस मिनट तक रहेगा। कंस्ट्रक्शन शुरू कराने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त 9 मार्च की सुबह छह बजकर उनसठ मिनट से दोपहर पहले ग्यारह बजकर पचपन मिनट तक रहेगा। किसी इंडस्ट्रियल इंस्टीट्यूशन में लेन देन करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। आज यह मुहूर्त 9 मार्च की सुबह छह बजकर उनसठ मिनट से दोपहर पहले ग्यारह बजकर पचपन मिनट तक रहेगा।
सिजेरियन ऑपरेशन कराने के लिए अब अच्छा मुहूर्त 8 मार्च की शाम सात बजकर तैंतालीस मिनट से रात नौ बजकर सात मिनट तक और एक बार फिर रात ग्यारह बजकर सत्ताईस मिनट से अगली सुबह आठ बजकर इकतीस मिनट तक रहेगा। जॉब ज्वाइन करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त 8 मार्च की शाम सात बजकर तैंतालीस मिनट से रात नौ बजकर सात मिनट तक रहेगा। मेडिकल ट्रीटमेंट शुरू कराने के लिए अब अच्छा मुहूर्त 9 मार्च की सुबह छः बजकर उनसठ मिनट से दोपहर पहले ग्यारह बजकर पचपन मिनट तक और एक बार फिर दोपहर दो बजकर नौ मिनट से रात नौ बजकर तीन मिनट तक रहेगा। आकाश में कभी-कभी ग्रहों की मिलीजुली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड कुछ क्षणों के लिए नेगेटिव हो जाती है। इस अशुभ क्रांति साम्य से एक नेगेटिव स्पार्क पैदा होता है। इससे चारों तरफ नेगेटिविटी फैल जाती है। इस समय में कोई भी शुभ कार्य करने से सफलता नहीं मिलती। आज कोई अशुभ समय नहीं रहेगा। अब ये अशुभ समय कल यानी कि 6 मार्च की सुबह आठ बजकर अड़तालीस मिनट पर होगा। वैसे तो इससे सभी राशियां प्रभावित होंगी, लेकिन मिथुन, सिंह, धनु और कुंभ राशियां विशेष रूप से प्रभावित होंगी। ध्यान रहे, इस समय के 12 मिनट पहले और 12 मिनट बाद तक कोई भी शुभ कार्य नहीं करना चाहिए। इसके साथ ही एक बात और बता दूं कि काम शुरू करते वक्त राहुकाल का ध्यान रखना बेहद जरूरी है। राहुकाल के दौरान कोई काम शुरू नहीं करना चाहिए। अगर कोई काम पहले से चल रहा है तो उसे जारी रख सकते हैं। आज दिल्ली में राहुकाल होगा शाम चार बजकर पचपन मिनट से शाम छः बजकर बाईस मिनट तक। मुंबई शाम छः बज पाँच बजकर सोलह मिनट से छः बजकर चवालीस मिनट तक। चंडीगढ़ शाम चार बजकर छप्पन मिनट से शाम छः बजकर तेईस मिनट तक। लखनऊ शाम चार बजकर इकतालीस मिनट से शाम छः बजकर आठ मिनट तक। भोपाल शाम चार बजकर छप्पन मिनट से शाम छः बजकर चौबीस मिनट तक। कोलकाता शाम चार बजकर बारह मिनट से शाम पाँच बजकर इकतालीस मिनट तक। अहमदाबाद शाम पाँच बजकर पंद्रह मिनट से शाम छः बजकर तैंतालीस मिनट तक। और चेन्नई में राहुकाल होगा आज शाम चार बजकर अड़तालीस मिनट से शाम छः बजकर सत्रह मिनट तक। ये था कुछ शहरों का राहुकाल। और अब आज की यात्रा की शुभ दिशा क्या है, तो आज वो शुभ दिशा है उत्तर और उत्तर पूर्व। आज घर से निकलकर उत्तर या उत्तर पूर्व दिशा में जाइए। अगर आपको किसी और दिशा में यात्रा करनी हो तो घर के अंदर ही उत्तर या उत्तर पूर्व दिशा की ओर सात कदम चलिए, फिर क्लॉकवाइज घूमकर अपने काम पर चले जाइए। सारे दिन आपको शुभ यात्रा के शुभ परिणाम मिलते ही रहेंगे, यानी कि आपके तमाम काम बिना किसी विघ्न बाधा के पूरे होते रहेंगे। और आइए अब शुरू करते हैं सिलसिला राशिफल का। सबसे पहले बात रोज की तरह आज भी मेष राशि की।
मेष राशि वालों, आज का दिन आपके लिए बढ़िया रहने वाला है। आज आपका मन अध्यात्म में अधिक लगा रहेगा। कोई नया काम शुरू करने का विचार आपके मन में आएगा। किसी दोस्त से अचानक मुलाकात आपके भविष्य के लिए फायदेमंद साबित होगी। किसी महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा होगी। अपने चारों ओर होने वाली गतिविधियों का ध्यान रखें, क्योंकि आपके काम का श्रेय कोई दूसरा ले सकता है। लवमेट्स के लिए आज का दिन खुशियाँ लेकर आएगा। दाम्पत्य जीवन में खुशहाली बनी रहेगी। आज के लिए आपका लकी कलर है मैरून और लकी नंबर है सिक्स। वृष राशि वालों, आज का दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है। छोटे स्तर पर शुरू किया गया व्यापार आपके लिए लाभकारी रहेगा। आपने जो लक्ष्य निर्धारित कर रखे हैं आज उनके काफी करीब पहुँच जाएँगे। विरोधी आपको नुकसान पहुँचाने की कोशिश करेंगे, लेकिन अपनी समझदारी से आप उन्हें कामयाब नहीं होने देंगे। जरूरी कामों को आज दूसरों के भरोसे न छोड़ें। आज कामकाज में सावधानी बरतने की जरूरत है। इस राशि के छात्रों को थोड़ी और मेहनत करने की जरूरत है। घर वालों से किसी विषय पर सलाह मिलेगी जो आगे चलकर आपके लिए फायदेमंद साबित होगी। आज के लिए आपका लकी कलर है ग्रीन और लकी नंबर है पाँच। मिथुन राशि वालों, आज का दिन खुशियाँ लेकर आया है। जो लोग राजनीति के क्षेत्र से जुड़े हैं आज उनकी सामाजिक प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। जो लोग उच्च शिक्षा पाने की इच्छा रखते हैं उन्हें आज किसी अच्छे कॉलेज में दाखिला मिलेगा। आज आप मानसिक रूप से स्वस्थ बने रहेंगे। आपकी काबिलियत से आज आपको नई पहचान मिलेगी। आपके जूनियर्स आपसे कुछ नया सीखने की कोशिश करेंगे। आज आप अपने विरोधियों पर हावी रहेंगे। अपने भाई बहनों के साथ किसी अच्छी जगह घूमने का प्लान बनाएँगे। आज आपको रुपए पैसे के लेन देन में सावधानी बरतने की आवश्यकता है। आज के लिए आपका लकी कलर है येलो और लकी नंबर है एक। कर्क राशि वालों, आज आप ऊर्जा से भरपूर रहेंगे। आज आपको अपनी वाणी पर संयम रखने की ज़रूरत है। इस राशि के जो लोग डॉक्टर हैं आज वो नई क्लिनिक की ओपनिंग करने का मन बनाएँगे, जिसमें परिवार वालों का भरपूर सहयोग मिलेगा। आज आपके बिजनेस में बढ़ोतरी होगी। आज समाज सेवा के लिए की गई कोशिशें आपकी अलग पहचान बनाएँगी। आपका मन ईश्वर की भक्ति में लगा रहेगा। आप किसी मंदिर जा सकते हैं जहां आपको खुशी मिलेगी। इस राशि के छात्र आज किसी एकांत जगह पर जाकर पढ़ाई करें तो पढ़ाई में मन लगेगा। आज के लिए आपका लकी कलर है गोल्डन और लकी नंबर है आठ। सिंह राशि वालों, आज का दिन शानदार रहने वाला है। आज किसी सरकारी अधिकारी का सहयोग मिलने से कोई प्रशासनिक कार्य पूरा होगा। जीवन साथी के साथ चल रही अनबन आज समाप्त हो जाएगी। आज आपके दिमाग में नए नए विचार आएँगे। लेखन का कार्य कर रहे लोगों की रचनाओं की लोग तारीफ करेंगे। आज व्यर्थ की बातों में उलझने से बचें। लवमेट्स एक दूसरे की भावनाओं की कदर करेंगे। आज अचानक धन लाभ होने से आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। आज आपको कुछ नए अनुभव प्राप्त होंगे जो आपके लिए भविष्य में काम आएँगे। आज के लिए आपका लकी कलर है पर्पल और लकी नंबर है सेवन।
कन्या राशि वालों, आज का दिन बहुत ही अच्छा रहने वाला है। साइंस और रिसर्च की फील्ड से जुड़े लोगों को आज कोई नया प्रोजेक्ट मिलेगा। पुराने कामों का निपटारा करने के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा। लोग आपकी मदद के लिए भी तैयार रहेंगे। बड़ों का दिया हुआ सुझाव आज आपके काम आएगा। बिजनेस संबंधी मीटिंग में आज आप सही ढंग से अपनी बात रखेंगे। जीवन साथी से कार्यों में सहयोग मिलेगा। छात्र आज कुछ ऑनलाइन सीखने की कोशिश करेंगे। आज आपकी पुराने दोस्त से अचानक मुलाकात हो सकती है, जिससे मिलकर आपकी बचपन की यादें ताज़ा हो जाएंगी। आज के लिए आपका लकी कलर है मैजेंटा और लकी नंबर है सिक्स। तुला राशि वालों, आज किस्मत आपके साथ रहेगी। आज समाज में आपकी एक अलग ही छवि निखर कर सामने आएगी। ऑफिस में जो काम आपने किया है उसको संभाल कर रखें, कभी भी उसकी ज़रूरत पड़ सकती है। बॉस आपको किसी ज़रूरी काम से दूसरे शहर की यात्रा पर भेज सकते हैं। आज आप कुछ ऐसे कार्यों को करने के लिए तैयार रहेंगे जिन्हें करके आप प्रसन्न होंगे। दाम्पत्य जीवन में खुशहाली आएगी। नया व्यापार शुरू करने में बड़े भाई का सहयोग मिलेगा। आज की शाम किसी बर्थडे पार्टी में जाएंगे जहां आपकी मुलाकात किसी खास व्यक्ति से होगी। आज के लिए आपका लकी कलर है रेड और लकी नंबर है दो। वृश्चिक राशि वालों, आज का दिन बहुत ही अच्छा रहने वाला है। महिलाएं आज रसोई घर में काम करते हुए थोड़ी सावधानी जरूर बरतें। आज आप में सफलता और उच्च पद पाने की इच्छा जागृत होगी, जिससे आप और अधिक मेहनत करेंगे। इस राशि के जो लोग एक्टिंग के क्षेत्र से जुड़े हैं उन्हें आज कोई बड़ा ऑफर मिलेगा। आज हर प्रकार की बिजनेस डील में सफलता मिलेगी। लव मेट्स एक दूसरे को उपहार देंगे, साथ ही कहीं घूमने भी जाएंगे। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन अच्छा रहने वाला है। आज पारिवारिक रिश्तों के बीच सामंजस्य बनाने में आप सफल रहेंगे। आज मनोरंजन में पैसे खर्च हो सकते हैं, इससे आपको आनंद की प्राप्ति होगी। आज के लिए आपका लकी कलर है पिंक और लकी नंबर है सिक्स। धनु राशि वालों, भविष्य की योजनाएं बनाने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा। इस राशि के जो लोग मार्केटिंग के क्षेत्र से जुड़े हैं, आज उन्हें काफी धन लाभ होने वाला है। आज जीवन में चल रही समस्याओं का समाधान निकलेगा। कार्यक्षेत्र में आज आपके सामने कुछ ऐसी परिस्थितियां सामने आएंगी जिससे आप थोड़ा उलझन में पड़ सकते हैं, लेकिन जल्द ही इसका समाधान निकालने में सफल भी हो जाएंगे। नवविवाहित दंपति में मीठी नोकझोंक होगी, जिससे रिश्ते में मिठास और बढ़ेगी। लवमेट्स एक दूसरे पर विश्वास बनाए रखें, रिश्ता और मजबूत होगा। आज के लिए आपका लकी कलर है ग्रे और लकी नंबर है चार।
मकर राशि वालों, आज का दिन बहुत ही बढ़िया रहने वाला है। आज किसी कार्य में पड़ोसियों का सहयोग मिलेगा। आज समाज में आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी। राजनीति से जुड़े लोगों के लिए आज का दिन अच्छा रहने वाला है। आज आपके सीनियर नेता आपके कामों की तारीफ कर सकते हैं। आज सफलता में आ रही सारी दिक्कतें दूर होंगी। आज आप नए विचारों से परिपूर्ण रहेंगे और आप जिन कार्यों को करने के लिए चुनेंगे वे आपको उम्मीद से ज़्यादा फायदा देंगी। परिवार के सभी सदस्यों में आपसी सौहार्द बना रहेगा। लवमेट्स आज एक दूसरे की भावनाओं को समझने की कोशिश करें तो रिश्तों में मधुरता आएगी। आज के लिए आपका लकी कलर है सिल्वर और लकी नंबर है नाइन। कुंभ राशि वालों, आज का दिन महत्वपूर्ण रहने वाला है। आज कोर्ट कचहरी में चल रहे मुकदमों का हल आपके पक्ष में आएगा। राजनीति से जुड़े लोगों को आज किसी सामाजिक समारोह में जाने का मौका मिलेगा। आज आपको अचानक धन लाभ हो सकता है। अगर आप कोई नई ज़मीन खरीदना चाह रहे हैं तो पहले उसके बारे में ठीक से जानकारी कर लें। व्यापार में आज आपको खूब तरक्की मिलेगी। आज जीवन साथी से उपहार मिलेगा। लवमेट्स आज एक दूसरे से फोन पर देर तक बात करेंगे। छात्रों के लिए आज का दिन शानदार रहने वाला है। करियर को बेहतर बनाने के लिए शिक्षकों से सलाह मिलेगी। आज के लिए आपका लकी कलर है ब्लू और लकी नंबर है तीन। मीन राशि वालों, आज का दिन मिलीजुली प्रतिक्रिया देने वाला है। आज कुछ नए मौके भी मिलेंगे जो आपको आर्थिक लाभ कराएँगे। पिछले किए गए प्रयासों का फल आज आपको मिलने वाला है। किसी भी समस्या पर घबराने के बजाय अपनों की सलाह लें। आज आपको पुरानी बातों को भूलकर आगे बढ़ने की जरूरत है। जीवन साथी के साथ रिश्ते में मधुरता और भी बढ़ेगी। आज आपकी सेहत में काफ़ी सुधार आएगा। छात्रों को आज सफलता मिलने वाली है। नौकरी के तलाश कर रहे लोगों को आज किसी दोस्त की मदद मिलेगी। दोस्ती और मजबूत होगी, साथ ही पार्टी भी करेंगे। आज के लिए आपका लकी कलर है ब्राउन और लकी नंबर है दो। और अब बात उनकी जिनका जन्मदिन है। जिनका जन्मदिन है वो गुरु से आशीर्वाद लें तो फोन पर चाहे तो फोन कर लें। और जिनकी मैरिज एनिवर्सरी है वो आज एक दूसरे को इत्र गिफ्ट करें तो साल भर सुख और सौभाग्य बढ़ता ही रहेगा। और आइए अब चलते हैं अंकों की रहस्यमयी दुनिया में। moolank एक वालों आज जीवन साथी के साथ समय बिताने का मौका मिलेगा, रिश्ते में मधुरता आएगी। moolank दो आपके लिए आज का दिन बेहतरीन रहने वाला है। आमदनी के स्रोत मिलने से आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। moolank तीन स्वास्थ्य को बेहतर बनाए रखने के लिए बाहर का खाना खाने से परहेज करें। moolank चार अपने काम और परिवार के बीच सामंजस्य स्थापित करने की कोशिश सफल होगी। moolank पाँच आज आप जीवन साथी को कोई कीमती उपहार देकर आप वैवाहिक जीवन में मिठास घोलेंगे। moolank छः, आज आप शाम को परिवार वालों के साथ किसी धार्मिक स्थल पर दर्शन करने जाएंगे। moolank सात, आज आपके पैसों का रोटेशन बराबर रहेगा, जिससे आपकी आर्थिक स्थिति बेहतर बनेगी। moolank आठ, आज किसी ऐसी जगह पैसा निवेश कर सकते हैं जिसका फायदा भविष्य में मिलेगा। moolank नौ, आज आप उच्चाधिकारियों से तालमेल बनाकर चलेंगे तो आपका काम समय से पूरा हो जाएगा। और अब चर्चा वास्तुशास्त्र की। वास्तुशास्त्र में कल हमने बात की थी खराब या मुरझाए फूलों के बारे में और आज हम बात करेंगे पौधों की दिशा के बारे में। यूं तो पौधों को कहीं भी रखें खुशबू और ताजगी ही आती है, लेकिन कुछ ऐसी दिशाएं भी होती हैं जहां पर पौधों को रखना अशुभ माना जाता है। वास्तुशास्त्र के अनुसार घर की दक्षिण पश्चिम दिशा में हरे पौधे रखना अवॉइड करना चाहिए। एक तो इस दिशा में सूर्य की पर्याप्त रोशनी नहीं मिल पाती और दूसरा vastu की दृष्टि से पौधों के लिए ये जगह ठीक नहीं है। इन दिशाओं में पौधे रखने से घर में आर्थिक परेशानी होती है। घर के लोगों को लगातार पैसों की कमी तथा कामों में असफलता झेलनी पड़ती है। इसके अलावा घर की पूर्व दिशा में धातु से बनी कोई भी चीज़ नहीं रखनी चाहिए। इस दिशा में धातु की चीज़ रखने से नेगेटिव एनर्जी फैलती है और अनचाही परेशानियां आती हैं। और अब आज के दिन की सबसे विशेष बात, आज फाल्गुन शुक्ल पक्ष की उदया तिथि त्रयोदशी और रविवार का दिन है। त्रयोदशी तिथि आज दोपहर दो बजकर सात मिनट तक रहेगी, उसके बाद चतुर्दशी तिथि लग जाएगी। आज रात नौ बजकर तीस मिनट से शुरू होकर कल रात बारह बजकर पाँच मिनट तक सभी कार्यों को सफल बनाने वाला रवि योग रहेगा। सूर्य जिस नक्षत्र में गोचर कर रहा हो उस नक्षत्र से चौथे, छठे, नौवें, दसवें, तेरहवें या बीसवें नक्षत्र पर जब चंद्रमा गोचर करता है तब रवि योग होता है। रवि योग बड़ा ही शुभ माना जाता है। रवि योग में तेरह प्रकार के कुयोगों का स्वतः ही विनाश हो जाता है। अतः रवि योग में किसी भी प्रकार के शुभ कार्य संपन्न किए जा सकते हैं। इसके अलावा आज दोपहर दो बजकर सात मिनट तक याई जैद योग भी रहेगा। याई जैद योग का मतलब है पिटीशनर की जीत का योग, यानी मुकदमा दायर करने वाले की जीत का योग। ये योग न्याय पाने के लिए प्रशस्त है। आप इस शुभ योग में न्याय पाने की कोशिश कर सकते हैं। अगर आप कोई मुकदमा दायर करना चाहते हैं तो इस योग में मुकदमा करिए, आपको न्याय जरूर मिलेगा। जरूरी नहीं है कि आप मुकदमा ही कायम करें। अगर आपको कहीं और अपनी बात पेश करनी है, अपने अफसर से न्याय पाने के लिए कुछ कहना है, घर में, परिवार में कहीं आपको अपना हक हासिल करने के लिए किसी भी व्यक्ति या संस्था से कुछ कहना है तो उसके लिए याई जैद योग बहुत उत्तम समय है। आपकी पूरी बात सुनी जाएगी, आपको न्याय मिलेगा। साथ ही आज रात नौ बजकर तीस मिनट तक आश्लेखा नक्षत्र रहेगा। आकाशमंडल में स्थित सत्ताईस नक्षत्रों में से आश्लेखा नौवां नक्षत्र है। आश्लेखा नक्षत्र का अर्थ है, आश्लेखा का अर्थ है आलिंगन।
इसी के अनुसार कुंडली मारकर बैठे हुए सांप को आश्लेखा नक्षत्र का प्रतीक चिन्ह माना जाता है और नाग देवताओं को आश्लेखा नक्षत्र के अधिपति देवता माना जाता है। साथ ही आपको बता दूं कि आश्लेखा नक्षत्र की राशि कर्क है। आश्लेखा नक्षत्र का स्वामी ग्रह बुध है और बुध को ज्ञान का कारक माना जाता है। इस नक्षत्र में जन्म लेने वाले व्यक्ति चतुर, भाषण कला में नियुक्त, अधिकर, अधिवक्ता, लेखक या प्रवाचक होते हैं। ये दूसरे लोगों पर आसानी से भरोसा नहीं करते। इनका जीवन धन दौलत और वैभव से परिपूर्ण होता है। इनमें अच्छी निर्णय क्षमता होती है, इसलिए ये सफल व्यापारी बनते हैं। इस नक्षत्र में जन्मे व्यक्ति थोड़े हठीले और जिद्दी स्वभाव के होते हैं। वहीं आश्लेखा नक्षत्र में जन्म लेने वाली कन्याओं की बात करें तो इनका रंग रूप सामान्य परंतु आकर्षक होता है। ये संस्कारी और सभी का सम्मान करने वाली होती हैं। आश्लेखा नक्षत्र में जन्मी कन्याएं बहुत ही भाग्यशाली होती हैं और जिस घर में जाती हैं वहां लक्ष्मी का वास होता है तथा वो घर धन धान्य से भर जाता है। जबकि वनस्पतियों में नागकेसर के पेड़ का इसका, से इसका संबंध बताया जाता है। लिहाजा जिन लोगों का जन्म आश्लेखा नक्षत्र में हुआ हो उन लोगों को आज के दिन नागकेसर के पेड़ की पूजा करनी चाहिए और साथ ही इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि आज के दिन आप किसी भी रूप में नागकेसर के पेड़ को हानि न पहुंचाएं और न ही उसकी लकड़ी को, उसके फूल पत्तों को किसी उपयोग में लें। आज के दिन ऐसा करने से आपको शुभ फलों की प्राप्ति होगी। इसके अलावा आज सुबह छह बजकर चौबीस मिनट पर सूर्य पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र में प्रवेश कर चुके हैं और 18 मार्च की दोपहर दो बजकर तिरपन मिनट तक पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र में ही गोचर करते रहेंगे। उसके बाद उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र में प्रवेश कर जाएंगे। सूर्य के पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र में गोचर के दौरान रुई में मंदी तथा अनाज में उतार चढ़ाव के साथ ही इस दौरान अलसी, सरसों, बिनौला, मूंगफली आदि में मंदी देखने को मिल सकती है, जबकि लोहा, जस्ता, शीशा, रंग, लकड़ी, गुड़, शक्कर आदि में तेजी हो सकती है। तो आज रवि योग और आश्लेखा नक्षत्र के संयोग में शुभ फलों की प्राप्ति के लिए, अपनी बौद्धिक क्षमता को बढ़ाने के लिए, आपके घर की सुख शांति को बुरी नज़र से बचाए रखने के लिए, अपने घर परिवार की खुशहाली बनाए रखने के लिए, जीवन में तरक्की पाने के लिए, आप कई दिनों से किसी बात को लेकर परेशान हैं तो उससे छुटकारा पाने के लिए, किसी को अपनी तरफ आकर्षित करने के लिए, बिजनेस को धीमी गति से बढ़ाने के लिए, अपनी आर्थिक स्थिति बेहतर बनाने के लिए, बच्चों के करियर की तरक्की के लिए और अपने कार्यों में सफलता के लिए, जीवन की गति को यूं ही सुगम तरीके से आगे बढ़ते देखने के लिए हमें क्या उपाय करने चाहिए, अब हम इसकी चर्चा करेंगे।
अगर आप अपनी बौद्धिक क्षमता को बढ़ाना चाहते हैं और एक अच्छे वक्ता बनना चाहते हैं तो आज के दिन स्नान आदि के बाद आश्लेषा नक्षत्र के स्वामी और बुध के देवता बुध के इस मंत्र का एक माला यानी 108 बार जप करें। मंत्र है ओम ब्रांग ब्रींग ब्रौं सह बुधाय नमः। आज के दिन इस मंत्र का जाप करने से आपकी बौद्धिक क्षमता में बढ़ोतरी होगी। अगर आपके घर की सुख समृद्धि को किसी की नज़र लग गई है, जिसके चलते आपके घर में सब कुछ थम सा गया है, तो अपने घर से नज़र को दूर भगा, नज़र दोष को दूर भगाने के लिए आज के दिन नागकेसर और थोड़ा सा शहद लेकर एक चांदी की डिब्बी में डालकर रख दें और उसे किसी कपड़े से ढक दें। अगर आपके पास चांदी की डिब्बी उपलब्ध न हो तो किसी अन्य डिब्बी में डाल दें और उस डिब्बी को आज पूरा दिन अपने रसोई घर की पूर्व दिशा में रख दें। अगले दिन सुबह उठने के बाद उस डिब्बी को किसी बहते पानी के स्रोत में प्रवाहित कर दें। आज के दिन ऐसा करने से आपके घर पर लगी नज़र से आपकी सुरक्षा होगी और साथ ही आपके घर की सुख समृद्धि भी बनी रहेगी। अगर आप अपने घर परिवार की खुशहाली बनाए रखना चाहते हैं तो घर के सब सदस्यों के बीच अच्छा तालमेल स्थापित करना चाहते हैं तो आज के दिन हरे मोटे मूंग की खिचड़ी बनाएं और किसी मंदिर या धर्म स्थल पर दान कर दें। साथ ही अपने इष्टदेव का आशीर्वाद भी लें। आज के दिन ऐसा करने से आपके घर परिवार की खुशहाली हमेशा बनी रहेगी और आपके घर के सदस्यों के बीच अच्छा तालमेल बना रहेगा। अपने जीवन में तरक्की पाने के लिए और शुभ फलों की प्राप्ति के लिए आज के दिन आपको नागकेसर के पेड़ की उपासना करनी चाहिए। साथ ही उसकी जड़ में पानी डालना चाहिए। लेकिन अगर आपको अपने आसपास कहीं नागकेसर का पेड़ न मिले तो आज के दिन इंटरनेट से नागकेसर के फूल लगे हुए पेड़ की फोटो डाउनलोड करके उसके आगे हाथ जोड़कर प्रणाम करें और अपने जीवन की तरक्की के लिए प्रार्थना करें। आज के दिन ऐसा करने से आपको शुभ फलों की प्राप्ति होगी और जीवन में आपकी तरक्की ही तरक्की होगी। अगर आप कई दिनों से किसी बात को लेकर परेशान हैं और बहुत कोशिशों के बाद भी उससे बाहर नहीं निकल पा रहे हैं तो आज के दिन माँ दुर्गा के आगे घी का दीपक जलाएं और उन्हें पुष्पांजलि अर्पित करें। साथ ही संभव हो तो आज के दिन एक बार दुर्गा सप्तशती का पाठ जरूर करें। तो आज के दिन आश्लेषा नक्षत्र में ये उपाय करने से कई दिनों से चल रही परेशानी से आपको छुटकारा मिलेगा और आगे बढ़ने के लिए नए रास्ते नजर आएंगे। अगर आप किसी को पसंद करते हैं और उसे अपनी तरफ आकर्षित करना चाहते हैं तो आज के दिन आश्लेषा नक्षत्र में नागकेसर का फूल लेकर उसे पीस लें। साथ ही उसमें थोड़ा सा कुमकुम और घी मिलाएं। अब इस लेप को किसी बर्तन में निकाल कर रख लें और आज से 27 दिनों तक नियमित रूप से इस लेप का तिलक अपने माथे पर लगाएं। आज के दिन ये उपाय करने से आप किसी को, जिस किसी को भी पसंद करते हैं वो आपकी तरफ अपने आप आकर्षित हो जाएगा।
और अगर आपका बिजनेस धीमे गति से चल रहा है और आशानुसार आपको प्रॉफिट नहीं मिल पा रहा है तो आज के दिन आश्लेषा नक्षत्र में नागकेसर का पुष्प लेकर थोड़े से पीली सरसों के दाने भी लें और नागकेसर के फूल और पीली सरसों के दानों को एक पीले रंग के कपड़े में बांधकर पोटली बनाकर उस पोटली को अपने ऑफिस के मुख्य द्वार के बाहर टांग दें या फिर अपने कैश बॉक्स में रख दें। आज के दिन ऐसा करने से आपके बिजनेस की गति बढ़ेगी और आपको अच्छा खासा मुनाफा मिलेगा। अगर आपकी अच्छी खासी आमदनी होने के बावजूद भी आपके पास धन इकट्ठा नहीं हो पा रहा है और आपकी आर्थिक उन्नति नहीं हो पा रही है तो आज के दिन आश्लेषा नक्षत्र में नागकेसर का एक पुष्प लेकर मंदिर में माँ दुर्गा के सामने रखें और देवी माँ की विधि विधान से पूजा करें। पूजा के बाद उस फूल को किसी कपड़े में लपेटकर अपने घर की तिजोरी में रख लें। आज के दिन ऐसा करने से आपकी आर्थिक रूप से उन्नति होगी और धीरे धीरे करके आपके पास धन इकट्ठा होने लगेगा। अपने बच्चों के करियर की तरक्की के लिए आज के दिन एक मुट्ठी साबुत मूंग की दाल और दो साबुत लाल मिर्च लें। अब इन दोनों को अपने बच्चे के सिर से सात बार उतार के छह बार क्लॉकवाइज, एक बार एंटी क्लॉकवाइज उतारने के बाद उस मूंग की दाल और लाल मिर्च को किसी साफ बहते पानी में प्रवाहित कर दें। आज के दिन ये उपाय करने से आपके बच्चों की करियर में तरक्की ही तरक्की होगी। अगर आपको बेवजह किसी भी बात पर किसी न किसी के ऊपर गुस्सा आ जाता है तो आज के दिन अपने इष्टदेव का ध्यान करते हुए बुध के मंत्र का जाप करें। मंत्र है ओम ब्रांग ब्रींग ब्रौंग सह बुधाय नमः। आज के दिन इस मंत्र का ग्यारह बार जाप करने से आप अपने गुस्से पर कंट्रोल रखने में सफल होंगे। अगर आप किसी कारणवश परेशान हैं और आप अपने मन पर काबू नहीं कर पा रहे हैं तो आज के दिन अपनी परेशानियों से छुटकारा पाने के लिए एक नागकेसर का फूल और थोड़े से चावल लेकर माँ दुर्गा के मंदिर में भेंट कर दें और साथ ही माता का आशीर्वाद लें। आज के दिन ऐसा करने से आपका मन आपके कंट्रोल में रहेगा और आपकी परेशानियों का हल निकलेगा। अगर आपको अपने कार्यों में सफलता नहीं मिल पा रही है तो आज के दिन स्नान आदि के बाद एक नागकेसर का फूल लेकर साथ ही एक लोटे में जल ले लें। अब उस फूल को पानी में डुबोकर पूरे घर में उसकी सहायता से छिड़काव कर दें। बाद में बचे हुए जल को किसी पेड़ पौधे में डाल दें और फूल को किसी बहते पानी में बहा दें। आज के दिन ऐसा करने से आपको अपने कार्यों में सफलता अवश्य मिलेगी। ये सारी चर्चा थी आज रवियोग या जैद योग आश्लेषा नक्षत्र के बारे में। उम्मीद है कि आप इन उपायों को अपनाकर फायदा जरूर उठाएंगे। और अब मैं आपको बताऊंगा कि क्या कहता है आपके नाम का पहला अक्षर।
आपके आज के भविष्य के बारे में। और ए बी सी डी ही क्यों, नाम का पहला अक्षर ही क्यों? क्योंकि आज के ज़माने में दोस्त और दुश्मन सबकी गतिविधियों पर आपकी नज़र होना ज़रूरी है। आपको पता होना चाहिए कि क्या आपके दोस्त को आज कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलने वाली है या कहीं आपका दुश्मन बाजी न मार ले। किसका दिन आज कैसा है, नाम के पहले अक्षर से सब पता चल जाएगा। तो जिनके नाम का पहला अक्षर है ए, प्रशासनिक सेवा के लिए प्रतियोगी परीक्षा देने वाले स्टूडेंट्स को सफलता मिलेगी। बी, आज नौकरी की तलाश में लगे लोगों को नौकरी मिलने के कारण उनके चेहरे पर खुशी आएगी। सी, घर में किसी काम की जिम्मेदारी मिलेगी जिसे आप आसानी से पूरा कर लेंगे। डी, आज कुछ लोग आपका विरोध करेंगे लेकिन आप उनको अपनी बात समझाने में सफल होंगे। ई, पहले से चली आ रही किसी समस्या का समाधान आज किसी की सलाह से सुलझ जाएगा। एफ, ऑफिस में काम ज़्यादा होने से आपको आज घर आने में समय लगेगा। जी, कोई बात जो आपको परेशान कर रही है उसके लिए आज किसी से सलाह लेंगे। एच, आज के दिन कारोबार में उन्नति होगी, आपको अचानक धन लाभ होगा। आई, आज आप किसी से कोई बात करें तो अपनी वाणी पर नियंत्रण रखें। जे, छात्र आज करियर के सिलसिले में जो भी फैसला लेंगे वो आपके लिए बेहतरीन रहेगा। के, किसी काम में जरूरत के वक्त अपनों का साथ हौसला बढ़ाएगा, वो काम आसानी से पूरा होगा। एल, स्वास्थ्य में ताजगी आएगी जिससे आप हर मुश्किल को जल्द ही हल कर लेंगे। एम, आपके लिए आज का दिन शानदार रहेगा, आपको आमदनी के नए स्रोत मिलेंगे। एन, जल्दबाजी में फैसले ना करें, कोई भी फैसला लेने से पहले घर वालों की सलाह जरूर ले लें। ओ, आपके जीवन साथी का मन प्रसन्न रहेगा, उनसे कोई सरप्राइज मिल सकता है। पी, पारिवारिक जीवन सुखमय बना रहेगा, आपसे रिश्तों में मधुरता आएगी। क्यू, आज पैसों के लेन देन में सावधानी रखें, किसी को उधार देने से बचें। आर, आज आपको वाहन चलाते समय सावधानी रखने की जरूरत है, सीट बेल्ट जरूर लगाएं। एस, प्रॉपर्टी खरीदने का मन बना रहे हैं तो किसी अच्छे मुहूर्त पर ही खरीदना अच्छा होगा। टी, आज कहीं निवेश करने से पहले परिवार की राय जरूर ले लें, आपके लिए अच्छा रहेगा। यू, बेवजह के खर्चे बढ़ने की भी संभावना है, इसलिए यथासंभव धन जुटाने की कोशिश करें। वी, कार्यक्षेत्र में ईमानदारी बरतें और अपने साथ काम करने वालों का सम्मान करें। डब्ल्यू, छात्रों में विज्ञान, कला व तकनीकी शिक्षा के प्रति काफी रुचि बढ़ेगी। एक्स, आज के दिन अपने परिश्रम से आप उचित स्थान पाने में सफल रहेंगे। वाई, आज आपको पदोन्नति के साथ साथ कार्यस्थल पर पूरा सम्मान भी मिलेगा। जेड, आपकी अतिरिक्त काम करने की क्षमता उन लोगों को चौंका देगी जिनका प्रदर्शन आपसे बेहतर है।
और अब बात आज के तीर्थ की। आज हम आपको लेकर चल रहे हैं पंजाब के अमृतसर। यहाँ स्थापित है प्रसिद्ध सीताराम मंदिर। पहले इस मंदिर को श्री राम आश्रम कहा जाता था। इस मंदिर की स्थापना भगवान राम के अनन्य भक्त स्वामी श्री राम ने की थी। खास बात यह है कि इस मंदिर में हर दिवाली पर हजारों की संख्या में साधुओं को कंबल बांटे जाते हैं, जिसकी शुरुआत स्वामी श्री राम ने केवल 50 साधुओं से की थी। यहाँ एक धर्मार्थ अस्पताल भी लगा चलाया जाता है। साथ ही ज़रूरतमंदों के लिए फ्री भोजन की व्यवस्था भी की जाती है। तो आप भी कीजिए इस अद्भुत श्री सीताराम मंदिर के दर्शन। और अब बात सामुद्रिक शास्त्र की। सामुद्रिक शास्त्र में कल हमने शंक्वाकार ठोड़ी वाले लोगों के स्वभाव के बारे में चर्चा की थी और आज हम बात करेंगे अंडाकार ठोड़ी वाले लोगों के बारे में। अंडाकार यानी अंडे के आकार की ठोड़ी, जिसमें थोड़ी थोड़ी लंबी और नीचे व ऊपर से अंडे की तरह गोल होती है। सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार ऐसी ठोड़ी वाले लोगों का स्वभाव वायु तत्व से प्रभावित रहता है। ये लोग कला, संगीत और सौंदर्य के उपासक होते हैं। ये खुद भी श्रेष्ठ कलाकारों की श्रेणी में आने के लिए तत्पर रहते हैं। इनका व्यक्तित्व तो बड़ा ही आकर्षक और स्वभाव रोमांटिक होता है। ये लोग प्रेम, कला और सौंदर्य को महत्व देने वाले होते हैं। साथ ही ये सहज स्वभाव के होने के कारण दूसरों की भावनाओं की कद्र करते हैं और अपने आप और अपने बहुत से निर्णय भावनाओं के आधार पर ही लेते हैं। कल हम बात करेंगे अंडाकार ठोड़ी वाले लोगों की अन्य खूबियों से भी परिचित कराएंगे। और अब बात अवॉइड ऑफ the day की, यानी आज आपको क्या नहीं खाना है। आज 5 मार्च को फाल्गुन शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि है। त्रयोदशी तिथि में बैगन का सेवन नहीं करना चाहिए। त्रयोदशी तिथि आज दोपहर दो बजकर सात मिनट तक रहेगी। उसके बाद चतुर्दशी तिथि लग जाएगी, जो कि कल शाम चार बजकर सत्रह मिनट तक रहेगी। चतुर्दशी तिथि में दही और तिल के तेल से बनी चीज़ें नहीं खानी चाहिए। इस तरह तिथि का समय जानकर आप अपने खाने का शेड्यूल बना सकते हैं। बाकी आप कुछ भी खाइए, पीजिए, मौज कीजिए। और चलते चलते मैं आपको बता दूं कि कल आपका मनोबल बढ़ाने वाली दिशा है उत्तर पूर्व और पूर्व। और अब सावधान कोरोना। ओम नमो नृसिंहाय हिरण्यकश्यप वक्षस्थल विदारणाय त्रिभुवन व्यापकाय कृमि विष विषाणु कुलोन्मूलनाय स्तंभोद्भवाय समस्त दोषान हर हर बिसर बिसर पच पच हन हन कंपय कंपय मथ मथ ह्रीं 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 फट फट ठा ठा ए हे हे रुद्र आज्ञापयति स्वाहा। और अब वक्त है आज के टिप ऑफ द डे का। आज कागज और पेन जेब में रखें, सारे दिन आपको खुशियां ही खुशियां हासिल होती रहेंगी। और अपना राशिफल जानने के लिए लॉग ऑन करें W W W dot India T V dot in और मुझसे व्यक्तिगत संपर्क करने के लिए फ़ोन करें double nine seven one triple zero two two six. Bhavishyavani में फिलहाल इतना ही। नमस्कार।
india tv हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।